एक ऐसी जेल जिसमें में किसी कैदी को खुला भी छोड़ दिया जाए, वह फिर भी भाग नहीं सकता। कुल मिलाकर चौदह अलग अलग प्रयासों में छत्तीस कैदियों ने जेल से भागने का प्रयास किया। छत्तीस कैदियों में से तेईस को पकड़ लिया गया, छह को गोली मार दी गई, दो डूब गए और अन्य पाँच को white shark ने निगल लिया। इतनी हाई सिक्योरिटी के बावजूद वहाँ अथॉरिटीज को चकमा देकर तीन कैदी आखिर कैसे भाग निकले? हैरानी की बात तो यह थी कि अगले दस घंटों तक जेल प्रशासन को उनके भागने की थोड़ी सी भनक तक नहीं लगी। दुनिया की सबसे advance secret service agency FBI ही नहीं, बल्कि यूएस की तीन टॉप लेवल एजेंसीज भी इस केस को सुलझाने में एडी छोटी का ज़ोर लगा चुकी थी। हम बात कर रहे हैं एक ऐसे जेल ब्रेक की जो पिछले साठ सालों से सिर्फ़ उलझा हुआ ही नहीं, बल्कि दुनिया के लिए अब एक Mystery भी बन चुका है। आपका फिर से स्वागत है वर्ल्ड अवेयरनेस पर। पैसिफिक ओशन में मौजूद ये छोटा island है, लेकिन यहाँ दुनिया के खतरनाक मुजरिमों को रखा जाता था। alcatraz के नाम से फ़ेमस island दूर दूर तक समुद्र से घिरा हुआ है। दूर दूर तक सिर्फ़ पानी ही पानी नज़र आता है। इस island से बंदरगाह तक आने और जाने के लिए सिर्फ़ बोट और हेलीकॉप्टर ही ज़रिया है। island के इस रीजन में जमा देने वाले पानी के अलावा white shark का भी खतरा है। एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए इसके चारों ओर पंद्रह फीट ऊँची कांटेदार दीवार खड़ी की गई है। 24 सेवन मॉनिटरिंग सिक्योरिटी के साथ साथ तेज हवाएँ और ऊँची लहरें इस island को हमेशा घेरे रखती हैं। इन सब कंडीशंस को देखते हुए 34 में इसको फेडरल prison डिक्लेयर कर दिया गया, जहाँ हद से ज़्यादा सिक्योरिटी दी जाती थी। ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ जो एक बार आ गया, वो खुद से निकलने की सोचता भी नहीं था। इस जेल को अनब्रेकेबल जेल का दर्जा हासिल था। लेकिन 12 जुलाई को alcatraz का सारा भरम तब टूटा जब तीन कैदी यहाँ की सिक्योरिटी को बड़ी चालाकी से धोखा देकर फरार हो गए। इस कहानी के मेन किरदार ये चार लोग हैं, जिनमें जॉन विलियम एंगलिंग और क्लियरेंस एंगल आपस में भाई हैं। इनको एक बैंक रॉबरी के केस में यहाँ रखा गया था। उसके बाद ये है फ्रैंक मॉरिस, जो तेरह साल की उम्र से ही on and on off jail की शक्ल देखता रहता था। इसका आईक्यू लेवल 133 स्टेरेडियन था। इसको भी alcatraz में बैंक रॉबरी की वजह से रखा गया था। आखिर में यह है एलन वेस्ट, जो पहले भी कई बार दूसरे जेलों से भागने की कोशिश कर चुका है। इसी वजह से इसको मैक्सिमम सिक्योरिटी के लिए कटराज में रखा गया।
एलन वेस्ट इस जेल में काफी अरसे से है, इसी वजह से इसको जेल के कंपाउंड के बारे में दूसरों से ज्यादा नॉलेज है। alcatraz से भागने का आइडिया सबसे पहले सिक्सटी में एलेन वेस्ट ने ही अपने इन साथियों को बताया था। एलेन ने जेल के ब्लॉक बी में जेल से भागने का रास्ता तलाश किया था, जहां से उनका भागना शायद किसी हद तक मुमकिन था। अब समस्या यह थी कि ये चारों लंच ब्रेक में मिलते तो थे, लेकिन इनके सेल्स ब्लॉक बी में नहीं थे। ये चारों कोशिश में लगे रहे इनको ब्लॉक बी में शिफ्ट कर दिया जाए। खुशकिस्मती थी इनकी कि जेलर ने इनको ब्लॉक बी में शिफ्ट कर दिया और वो भी एक दूसरे के बराबर में। इनका पहला टारगेट तो पूरा हो चुका था। चारों कैदी एक साथ ब्लॉक बी में शिफ्ट हो चुके थे। अगले दो सालों तक ये चारों अपने अपने सेल के अंदर ही क्या प्लान बना रहे थे, इसकी किसी को कानों कान खबर नहीं थी। 12 जुलाई उन्नीस सौ बासठ को रूटीन के मुताबिक सुबह के सात बजे जेल स्टाफ सभी कैदियों को उठाने के लिए निकला। असेंबली में काउंटिंग की गई तो इनमें तीन कैदी मिसिंग थे। जब स्टाफ ने सभी सेल्स को दोबारा से चेक किया तो ब्लॉक बी में एंग्लो ब्रदर समेत फ्रैंक मॉरिस को अपने ही बेड पर सोया हुआ पाया। उनको ये बात बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं लगी और उन्होंने सेल के अंदर जाकर उनको उठाने की कोशिश की। इसी दौरान वो देखते हैं कि तीनों सेल्स के बेड पर सिर्फ डमी हेड्स पड़े हुए थे, मतलब वो तीनों भाग चुके थे और उन्होंने सोप प्लास्टर और कंक्रीट के मिक्सचर से बना ये डमी हेड रख दिया था। ये नजारा देखकर पूरे जेल स्टाफ के होश उड़ चुके थे, लेकिन वो सिक्योर थे कि कैदी island से बाहर नहीं जा सकते। पूरे island की छानबीन शुरू कर दी, लेकिन कहीं भी उनका नामो निशान न मिल सका। सबको एक ही चीज सताई जा रही थी कि इतनी हाई सिक्योरिटी में एक भी नहीं, तीन तीन कैदी भागे कैसे। याद रहे, भागने वालों में एलेन वेस्ट नहीं था, जिसका असल में यह सारा प्लान था। investigation टीम बुलवाई गई और एफबीआई को भी रिपोर्ट किया गया। ये देखा गया कि तीनों अपने सेल की दीवार में लगे छोटे वेंट को तोड़कर बाहर निकले हैं। हैरानी तो तब हुई जब दीवार की पहली साइड पर तीन नहीं बल्कि चार सेल के वेंट डैमेज थे। यस, ये चौथा वेंट एलन वेस्ट के सेल का था, जो किसी वजह से अपने वेंट से बाहर निकलने में नाकाम रहा। एलन वेस्ट को अब अच्छी तरह पता था कि उसके बचने का कोई चांस नहीं है, लिहाजा उसने इसी बात में अपनी भलाई मानी कि इन्वेस्टिगेटर्स को सारा प्लान बता देना चाहिए। एलन ने इन्वेस्टिगेटर्स को बताया सारा प्लान असल में उसी का था। उन्होंने ही डमी हेड बनाए थे और इसमें लगे बाल उन्होंने जेल के अंदर हेयर कट के दौरान ही चुराए थे। चारों सेल्स की बैकवॉल पर एक छोटा वेंट था जिसकी साइज पांच बाय साढ़े नौ इंच थी।
एलन को इन सेल्स की कमजोरी का पता था क्योंकि वह जेल की मेंटेनेंस में भी काम कर चुका था। उसको मालूम था कि इसकी दीवारें सिर्फ छह इंच मोटी हैं और वेंट के सुराख को आसानी से बड़ा किया जा सकता है। छह महीनों से चारों कैदी मौका ढूंढकर इस वेंट के सुराख को बढ़ाते रहे। वह किचन से चुराए हुए चमचों की मदद से यह काम करते थे, जबकि आखिर में इन्होंने जेल के वैक्यूम क्लीनर की मोटर से एक ड्रिल मशीन भी बनाई थी। वह इस खुदाई को सीक्रेट रखने के लिए इसके आगे अपने म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट या फिर कोई सामान रख देते थे। यह सारा काम खास तौर पर म्यूजिकल आर्ट के दौरान किया जाता था, जब जेल ब्लॉक में काफी शोर शराबा होता है। वेंट एक कॉरिडोर में निकलता था जहां कोई सिक्योरिटी नहीं थी। यहां से एक ड्रेन पाइप सीधा ब्लॉक की छत पर जाता है, जहां वह अक्सर मेंटेनेंस के लिए काम करते थे। alcatraz में कैदियों को बिजी रखने के लिए उनसे मेंटेनेंस का काम करवाया जाता था। ये चारों कैदी भी मेंटेनेंस करने छत पर जाया करते थे और इस बहाने वह अपने भागने के प्लान के लिए हर छोटी से छोटी चीज का जायजा भी लेते थे। छत से वह एक और पाइप को यूज करके नीचे उतरे और फिर island की पंद्रह फीट बड़ी दीवार को पर करके भाग निकले। उन्होंने अपनी सारी तैयारी पूरी कर रखी थी। रबड़ रेनकोट को जोड़कर अपने लिए एक फ्लैट टेबल बोट भी पहले से ही बना रखी थी। यह रेनकोट जेल प्रशासन की तरफ से ही दिए जाते थे, जो वह बहाने बनाकर इकट्ठे करते जा रहे थे। इसके अलावा रेनकोट से ही उन्होंने अपने लिए लाइफ जैकेट की तरह कोई चीज भी बनाई थी, जो कि राफ्ट के काम न करने पर उनको पानी में डूबने से बचाएगी। पर एफबीआई के लिए असल सवाल अभी तक यही था कि भागने वाले कैदी अब कहाँ हैं। उनके चौथे साथी एलन वेस्ट ने बताया कि प्लान के हिसाब से इनको सबसे पहले alcatraz के नॉर्थ में एंजेल island से गुजरकर मेन लैंड में उतरना था, जहां सिक्योरिटी न होने के बराबर होती है। वहां से इनको एक गाड़ी और कुछ कपड़े चुराने थे। alcatraz के सारे मेन लैंड पर छानबीन की गई, लेकिन कहीं से भी चोरी की कोई रिपोर्ट नहीं मिली। इम्पॉसिबल सिक्योरिटी को चकमा देकर भागने वाले कैदियों को समंदर निगल गया या फिर एलन वेस्ट की कहानी भी एफबीआई को चकमा देने के लिए बनाई गई थी। उन तीनों का कहीं कोई नामो निशान नहीं मिल रहा था। ब्लॉक बी की छत पर मौजूद फुटप्रिंट, जहां यह सारी चीजें बनाई गई थीं, वह सीक्रेट वर्कशॉप और जिस पाइप पर लटक कर वह नीचे उतरे थे, उस पर पैरों के निशान देखकर यह तो वेरीफाई हो गया कि एलन वेस्ट की कहानी झूठी नहीं है। अब एफबीआई के साथ साथ coast guard bureau, on of prison और यूएस मार्शल सर्विस को भी इस केस में शामिल करके समंदर में कैदियों को ढूंढना शुरू कर दिया गया।
पर उनको कहीं भी ना कैदी मिले और ना ही कोई बोट या फिर लाइफ जैकेट। यह पुलिस केस से हटकर अब एक Mystery केस बनने जा रहा था। अगले चार दिनों में कोस्ट गार्ड को तैरता हुआ लकड़ी से बना एक पैडल मिला, जो कि माना जाता है कि उस बोट का ही पार्ट है। उसके बाद रेनकोट से बने दो बैग्स भी मिले, जिसमें कैदियों का पर्सनल सामान जैसा कि फैमिली फोटो और लेटर्स वगैरह मौजूद थे। इससे ये अंदाजा लगाया गया कि तीनों prisoners जिंदा मेन लैंड पर नहीं पहुंचे, क्योंकि यह आइटम्स ऐसे हैं जिनको कोई भी कैदी आसानी से नहीं छोड़ता। कोई भी डेड बॉडी दो दिनों के बाद पानी के सरफेस पर फ्लोट करने लगती है, लेकिन अगले कई महीनों तक investigation टीम को न कोई बॉडी मिली, न कोई बॉडी पार्ट। एक थ्योरी यह भी है कि तीनों कैदी बोट से नहीं तो स्विमिंग करके मैनलैंड पहुंच गए होंगे। समय बीतता गया, कोई सुराग नहीं मिला। पंद्रह सालों के बाद एंग्लो ब्रदर्स के कजन ने ब्राजील में दोनों भाइयों को एक क्लब में देखा और उनकी फोटो भी कैप्चर कर ली। उनकी फैमिली का भी यही मानना है कि यह एंगल एंड ब्रदर्स ही है, लेकिन यूएस मार्शल सर्विस के इन्वेस्टिगेटर्स का मानना है कि इस फोटो में जो शख्स दिख रहे हैं, इनकी एज एंगल ब्रदर से मैच नहीं होती। ये आखिरी बार था जब एंगल ब्रदर्स के जिंदा होने की कोई खबर मिली थी। इसके बाद आज तक इनका कोई अता पता न चल सका। इस जेल ब्रेक के अगले ही साल कटराज जेल को बंद कर दिया गया। अंत में हिम्मत हारकर एफबीआई ने भी ऑनफिशियली इस केस से हाथ उठा लिए। अब सिर्फ यूएस मार्शल सर्विस है, जहां यह केस अभी तक खुला हुआ है और यह तब तक खुला रहेगा जब तक या तो कैदी पकड़े नहीं जाते, उनकी डेड बॉडी नहीं मिलती है या फिर उनकी एज 99 नहीं हो जाती। कटराज island को आज एक नेशनल पार्क में बदल दिया गया है, जहां टूरिस्ट ब्लॉक बी की उन्हीं सलाखों को देख सकते हैं जहां 60 साल पहले एंग्लिकन ब्रदर फ्रैंक मॉरिस और उनके साथी एलन वेस्ट कैद हुआ करते थे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं किसी और बेहतरीन वीडियो के साथ।